जोर से बोलो गुड मॉर्निंग। चलो स्टार्ट करते हैं कॉन्सेंट्रेट करना। पिछले दो दिन का पहले रिवाइज करेंगे, उसके बाद में बढ़ेंगे आगे, ठीक है। आज कोई नया आया है, नवा गड़ी नवा राज, ओके ठीक है। थोड़ा सा आपको समझने में थोड़ी थोड़ी तकलीफ हो सकती है क्योंकि पहले दो दिन में बेसिक हो चुके हैं, ठीक है। और अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आता ही थोड़ी बहुत चीजें तो क्लास के बाद कोई लघु शंका दीर्घ शंका है तो आप मुझे पूछ सकते हो, ठीक है। ये चीज को याद रखना, ठीक है। बाकी सब लोगों को सब याद है और आप आंसर्स वगैरह है मेरे सुनना, इनके मत सुनना है, सब गलत गलत बोलते हैं, ठीक है। लेट्स गो, चलो स्टार्ट करें, बोलो हाँ है ना। So first and foremost thing, ठीक है, ध्यान देना। सबसे पहली बात आ, मुझे बताओ, हमने सबसे पहले दिन क्या पढ़ा था? What do exactly mean by law? Law काय के ऊपर बेस्ड होता है बोले एक बार, सिचुएशन। चार फैक्टर बोलो फटाफट फटाफट, तुरंत से भी पहले। पहला सेफ्टी, दूसरा बेनिफिट, तीसरा not at the cost of others, चौथा एथिक्स। क्लियर है? कौन से दो लिखने पड़ते हैं? सेफ्टी और बेनिफिट। कौन से दो अज्यूम्ड होते हैं? Not at the cost of others and ethics. उसके बाद में हमने चीज देखी थी कि सेफ्टी और बेनिफिट में से भी सबसे प्राइमरी कौन सा? सेफ्टी। बेनिफिट हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। ये चीज होने के बाद में हम आगे बढ़े थे, हमने देखा था Law पास करने का प्रोसेस क्या है। कल हमने पूरा वही देखा ना, पूरे in detail content content content. आज का लेक्चर भी कंटेंट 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 ही है, दिमाग खराब हो जाएगा, ठीक है, फ्रस्ट्रेट हो जाओगे। मैंने अभी तक कोर्स को छुआ भी नहीं है, मैं आज भी नहीं छूने वाला, ठीक है। पहले बेसिक पढ़ो, तुमने सीपीटी में Law पढ़ लिया, सिलेबस खत्म कर लिया, तुमको Law मतलब ही नहीं मालूम, ठीक है। तो सबसे पहले बेसिक पढ़ो, सब खत्म कर लो, आगे काम में आएगा। लेट्स गो। सो मुझे एक बात बताओ, process to pass the law में सबसे पहला स्टेप क्या होता है? नहीं ना ना हाँ नहीं नहीं, उसके पहले कितने टाइप के Law होते हैं? कितने टाइप के Law होते हैं? तीन। पहला यूनियन, दूसरा स्टेट, तीसरा कॉन्करेंट। ये कहां लिखा है? Constitution of India, article number, Ghazni लोगो उसको भी पंद्रह मिनट याद रहता है। सो आर्टिकल नंबर 245, आर्टिकल नंबर 246। कंसेप्ट समझ में आया? 245 में पार्लियामेंट बना सकता है और लिस्ट कहां दी है? 246 में। शेड्यूल नंबर जोर से बोलो सेवन। उसके अंदर तीन लिस्ट है। यूनियन लिस्ट में टोटल एंट्रीज कितने हैं बच्चों? 97। स्टेट लिस्ट में 66 और कॉन्करेंट लिस्ट में 47। याद आई सबको? उसमें से कंपनीज एक्ट का एंट्री नंबर कौन सा है? लगाओ बोली। अच्छा घर जाके वो बुक खोलते हो? आ जाओ। Entry number 43, entry number 44, hold. Okay, entry number 43, hold.
Hi, okay let's go. So entry number 43 और एंट्री नंबर कौन सा है बोले एक बार जोर से? 44। ये किसका है? कंपनीज एक्ट का। क्लियर है कंसेप्ट सबको? फिर मैंने आपको कल कितनी प्रोसेस बताई थी? Law तो तीन है, लेकिन प्रोसेस कितनी है? दो। पहला प्रोसेस कौन सा है? सेंट्रल। दूसरा प्रोसेस कौन सा है? स्टेट। सबसे पहला स्टेप कौन सा? ड्राफ्टिंग है। ड्राफ्टिंग मतलब क्या करते हैं? Law लिखते हैं। आरटीआई किसने बनाया? RTI, right to information act, Lokpal bill. Clear है? कितने टाइप के बिल होते हैं लोकसभा में? चार। कौन कौन से? Constitutional amendment bill, money bill, finance bill. Concept समझ में आया? और स्टेट में तीन। कौन कौन सा? Money bill, finance bill, other bill. Constitutional amendment नहीं होता क्योंकि स्टेट का कॉन्स्टिट्यूशन होता है क्या? नहीं। ये होने के बाद स्टेप नंबर 2, इंट्रोडक्शन। वो जो बुक खुली है ना वो बंद कीजिए। नहीं, तुम बेईमान नहीं हो, पर तुम्हारी नजर वो बेईमान है ना, वो चली जाती है नीचे बेचारी। ठीक है। सो, दूसरा स्टेप क्या है? इंट्रोडक्शन, मतलब फर्स्ट रीडिंग, यस और नो। अब फर्स्ट रीडिंग के बाद में उसको काय के लिए ओपन किया जाता है? पब्लिक कमेंट्स। लेकिन पब्लिक तो कोई भी कमेंट कर सकती है। फिर उसके बाद में किसको बिठाया जाता है? कमेटी। कंपनीज एक्ट के लिए कितने कमेटी बिठाए थे बच्चों? तीन। कौन कौन से? जे जे ईरानी कमेटी, नारायण मूर्ति कमेटी, कुमार मंगलम बिरला कमेटी। याद है सबको? हाँ है ना? ये होने के बाद में कमेटी ने फिल्टर कर दिया। अब क्या होगा Law का? Law का क्या होगा? कहां जाएगा? कहां जाएगा बोलो? House of people, house of state council. House of people को हिंदी में क्या बोलते हैं? Lok Sabha. House of state councils को राज्यसभा। हाउस ऑफ पीपल में कितने मेंबर? 545 इंक्लूडिंग पप्पू, हाँ है ना? यस और नो? और राज्यसभा में कितने मेंबर? 245। इसमें से कितनों का वोट चाहिए? 272 और 123। मुझे बताओ 272 ही क्यों? बिकॉज 543 ये एमपी होते हैं और दो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से, जिनको कौन नॉमिनेट करता है? प्रेसिडेंट। फिर राज्यसभा में मैक्सिमम कितने हो सकते हैं? 250, लेकिन है कितने? अच्छा 245 कौन अपॉइंट करता है?
कितने एमएलए अपॉइंट करता है? 233 किसने अपॉइंट किए हैं? एमएलए, बिकॉज स्टेट का काउंसिल है। और 12 वो कौन होते हैं? हॉबीज के हिसाब से। यस और नो? कौन कौन थे? सचिन तेंदुलकर, विजय माल्या, जावेद अख्तर। बोलो हाँ या ना? ये याद आया? चलो, राज्यसभा लोकसभा में दोनों जगह पे अप्रूवल मिल गया। What is NDA? National Democratic Alliance, मतलब BJP plus allied parties. What is UPA? United Progressive Alliance, मतलब कांग्रेस एंड अलाइड पार्टीज। कुछ याद आया? यस और नो? ये चीज होने के बाद में आगे अगर अप्रूव हो गया राज्यसभा लोकसभा में तो प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट के पास कौन सा पावर है? वेटो। वेटो मतलब वन टाइम रिजेक्शन। वापस अगर पास होके आया तो एक्सेप्ट करना पड़ेगा, नहीं करना पड़ेगा? बोलो हाँ या ना। चलो एक्सेप्ट तो कर लिया। उसके बाद में कल ओपन किया था ना हमने ऑफिशियल गैजेट। ऑफिशियल गैजेट एक होता है सेंटर का, एक होता है स्टेट का। ऑफिशियल गैजेट में कितनी चीजें बोलते हैं? तीन। कौन कौन सी? Date, area, section. Companies act की क्या एप्लीकेबिलिटी है? कल डेट लिखा था ना हमने, 12 सितंबर 2013। कौन सा? पूरा इंडिया। कितने सेक्शन? 98। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना। यहां हमने कल कंक्लूड किया था कि इंडिया में किस तरीके से Law पास हो सकता है। कंसेप्ट समझ में आया बच्चों सबको? एवरीबॉडी यस और नो? आज आगे बढ़े थोड़ा सा, चलो लेट्स गो, स्टार्ट करते हैं, ध्यान देना। आ जाओ बेटा। सो आर यू रेडी? आज का लेक्चर भी कंटेंट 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 लेके जाओ मस्त एकदम पूरा। अपन कोर्स को छूने भी नहीं वाले, ऐसा टच भी नहीं करना। हाँ, बिना Law समझे अगर कोर्स को टच किया शौक लगता है बेटा। समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? बुक बन, बुक क्यों, क्यों, मैं हूं ना, मैं ही बुक हूं, मेरे को पढ़ो। समझ में आ रहा है सबको? बुक वुक सब मोह माया, मेरे को पढ़ लो, तुम वैसे ही पास हो जाओगे। ठीक है, लेट्स गो। वो सुना है ना तुमने, टीचर जो सब्जेक्ट के बारे में ज्ञान रखता है, अगर तुम उसको सही तरीके से ले लो तो तुम खुद वो ज्ञान प्राप्त कर तेल लेने गया आगे। सो ऐसे देख रहे हैं मेरे तरफ। आगे today we are going for the next content, और आज हम देखने वाले हैं पार्ट्स ऑफ Law. क्या देखने वाले हैं बच्चों? Parts of law. स्टार्टिंग में ही टेक्निकल डिस्कशन पेल रहा हूं, स्टार्टिंग में ही टेक्निकल डिस्कशन पेल रहा हूं, निपट मत जाना, खुद को जगाए रखना, जागते रहो। समझ में आ रहा है? हाँ है ना। आज हम देखने वाले पार्ट्स ऑफ Law, बहुत अच्छे से ध्यान देना।
कोई भी Law अगर आप पढ़ते हो, any goddamn law you take, वो कुछ इन पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। एक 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 करके पढ़ेंगे, ठीक है। लंबा चौड़ा चार्ट बनने वाला है तो खुद को संभाले रखना। कुर्सी की पेटियां ठीक से बांध लो, वातावरण खराब होने की संभावनाएं हैं, ठीक है। सबसे पहला Law का पार्ट होता है, उसे कहते हैं प्रियम्बल। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का सेक्शन वन पढ़ा है क्या? कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पढ़ लिया, सेक्शन वन नहीं पढ़ा? सर फाउंडेशन पास भी हो गए हम। What is section one of contract act? अच्छा, section one of SOGA, sale of goods act SOGA. Very good. Section one is called as preamble, जिसके अंदर तीन चीजें लिखी जाती है, S E C C. Concept समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? सो एस ई सी, एस पर से शॉर्ट टाइटल था, मैं टीचर हूं ना, तो पहले उसको तो एक्सप्लेन करो जिंदगी में आगे बढ़ रहे हो। सो, सबसे पहला क्या बोले एक बार से, शॉर्ट टाइटल। टाइटल चाहे कितना भी लंबा हो उसको ये शॉर्ट ही बोलते हैं। जैसे इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, ठीक है, शॉर्ट है, fine. Foreign exchange management act, चलो ये भी शॉर्ट है। फाइनल लेवल पे आओगे ना, securitisation and reconstruction of financial asset and enforcement of securities interest act, ये भी शॉर्ट टाइटल है। समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? कि ये Law है, तुमको पढ़ना है, मतलब Law का नाम इतना बड़ा है, लेक्चर सिर्फ एक लगता है। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? तो ये भी शॉर्ट टाइटल है। तो शॉर्ट टाइटल का मतलब ऐसा नहीं कोई एब्रीवेशन उठा के पकड़ना है ना। शॉर्ट टाइटल मतलब जो पूरा Law का नाम है उसी को ये शॉर्ट टाइटल बोलते हैं। कंसेप्ट समझ में आ रहा है? एब्रीवेशन तो हम बनाते हैं, जैसे foreign exchange management act, FEMA. Clear है कंसेप्ट सबको? हाँ है ना? अरे जोर से बोले सुनो, मेरे पास गाड़ी है, बंगला है, पैसा है, तुम्हारे पास क्या है? फेमा। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? जोर से बोले सुनो। सो शॉर्ट टाइटल। दूसरा है बेटा एक्सटेंट। एक्सटेंट मतलब लंबाई चौड़ाई। अच्छा सोचो निकम्मो, ठीक है। सो, क्या बोले एक बार, लंबाई चौड़ाई। क्लियर है कि एक्ट ज्योग्राफिकली कहां लगेगा, ज्योग्राफिकली कहां लगेगा। यह अभी तक सही था, फाउंडेशन तक सही था, क्योंकि फाउंडेशन में तुमको पहला ही सवाल पूछा जाता था, contract act is not applicable to.
ये था, फिर क्रोनोलॉजिकली समझना जरूरी है, फिर चला गया, क्या बात कर रहे हो, इसके लिए हम जान दे देंगे। समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? So geographically extent is further divided into two parts. वो वहां था, अब जरा इसको दो पार्ट में डिवाइड करना, एक ज्योग्राफिकल, समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना, ये ज्योग्राफिकल है, ठीक है, आगे जाने दो। हाँ, और दूसरा होता है बेटा applicability wise. For example companies act 2013 और मेरा ये अप्लीकेबल है पूरे इंडिया को इंक्लूडिंग जम्मू कश्मीर, पर पब्लिक कंपनी को अप्लीकेबल है, प्राइवेट कंपनी को अप्लीकेबल है, बैंकिंग को अप्लीकेबल है, इंश्योरेंस को अप्लीकेबल है, लिस्टेड कंपनी को अप्लीकेबल है, किसको अप्लीकेबल है? ये अप्लीकेबिलिटी वाइज। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? तो एक्सटेंट वो अलग, ये अलग। यहां अब नया एक्सटेंट जुड़ गया है, वो है अप्लीकेबिलिटी वाइज। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? एवरीबॉडी उधर अंडमान निकोबार समझ में आ रहा है? लास्ट बेंचेस, लास्ट बेंचेस तो अलग ही मौज में होते हैं, ठीक है, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? बोलो हाँ या ना। ये चीज होने के बाद में तीसरा आता है C, S E C, extent scope and commencement. Commencement मतलब डेट, कमेंसमेंट मतलब डेट, कौन से डेट पे तुम्हारा और इस एक्ट का मिलाप हुआ, इसे क्या कहा जाता है? कमेंसमेंट। जैसे मैंने कंपनीज एक्ट के लिए बोला था 12, बोलो बोलो बोलो, शर्माओ मत, सितंबर 2013, extend to whole of India, applicable to all companies, short title the Companies Act, Companies Act 2013। Are you understanding? पर कल मैंने तुमसे एक बात छुपाई, छुपा नहीं, मैं मजबूर था। पूछो क्यों? कंपनीज एक्ट का ईयर 2013 है, पर आपको पता है ये बिल था 2012 का। ये बिल कब का था? झूठ झूठ पढ़ाते हो सर। तो याद रखना, रिफंड डेमो चल रहे हैं, फीस भरी है क्या? रिफंड। सो ध्यान देना अच्छे से। सो बिल कौन सा है बोलो एक बार जोर से, 2012। तो कल सर क्यों तुमने झूठ झूठ बोला? एक बात याद रखना, एक्ट के सामने ईयर वो आता है जिस ईयर में वो एक्ट पास होता है, मतलब जिस ईयर में उसको राज्यसभा और प्रेसिडेंट का अप्रूवल मिलता है। ये जो मैंने यहां डेट लिखी ना 12 सितंबर 2013, ये अप्लीकेबिलिटी डेट है और प्रेसिडेंट ने कंपनीज एक्ट को एक्चुअली 29 अगस्त 2013 को एक्सेप्ट किया था। कंसेप्ट समझ में आ रहा है? और राज्यसभा ने इसको जुलाई 2013 के अंदर एक्सेप्ट किया था, लोकसभा ने इसको 2012 में प्रेजेंट किया था। कंसेप्ट समझ में आया? तो ये जरूरी नहीं है कि आपके बिल का डेट और आपके एक्ट का डेट मैच हो, ये अलग-अलग भी हो सकते हैं, इस चीज को याद रखना। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? एक बार वापस बोलो, बिल का डेट और एक्ट का डेट मैच होना कंपलसरी है क्या बच्चों? कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? यस और नो? तो ये हो गया प्रिएम्बल। तुम किसी भी Law का सेक्शन 1 उठाओ तो टेंटेटिवली तुमको ये चीजें इसके अंदर दिखनी चाहिए। यहां तक समझ में आया? अब जाते हैं धर्म संकट वाले एरिया में। सेक्शन नंबर 1 के बाद क्या आता है? वेरी गुड, होशियार हो। सेक्शन नंबर 2 किसका होता है सेक्शन 2? अरे वाह, याद है तुम्हें कितने कैटेगरीज की डेफिनेशन? टाइप्स नहीं, हम्म, ना ना मुन्ना ना, कितने कैटेगरीज के डेफिनेशन होते हैं? जूम कितने टाइप के होते हैं बोलो? एनीवन आउट देयर? अपनी अपनी क्लास है, उधर अलग मत चलाओ, दीवार डालनी पड़ेगी बीच में, ठीक है? अपनी एक इकट्ठा इधर जो किधर तक आना चाहिए थोड़ा सा, ठीक है? ओके, डेफिनेशन कितने कैटेगरीज के डेफिनेशन होते हैं? अब यहां हो सकता है तुम्हारे साथ धोखा हुआ हो, ठीक है, तो इसको अब शांति से सुनना बड़े अच्छे से, समझौते के साथ, ठीक है? जो मैं बोल रहा हूं सच, गीता पे हाथ रख के कसम खाता हूं, जो भी बोलूंगा सच बोलूंगा, सच के सिवा गीता मतलब, ठीक है, आ गया। So definition is to be divided into कितने पार्ट्स बोले एक बार? दो। पहला कैटेगरी है, बहुत अच्छे तरीके से ध्यान रखना, डेफिनेशन एज पर ड्राफ्टिंग, और दूसरा कैटेगरी है डेफिनेशन एज पर कवरेज। मैंने टाइप्स खोले ही नहीं है, मैं सिर्फ कैटेगरीज बोल रहा हूं। As per drafting definition further दो पार्ट में डिवाइड होती है, ये तुमको कोई नहीं बोलेगा। फाइनल लेवल पे बच्चा आके सामने बैठता है, बोला डेफिनेशन, सर वो होती है ना, वो एक मीन्स होती है, एक इंक्लूड्स होती है सर, ये सुनो। तो यहां पे ड्राफ्टिंग के हिसाब से डेफिनेशन दो पार्ट में डिवाइड होती है, एक्ट बेस्ड डेफिनेशन और सेक्शन बेस्ड डेफिनेशन। एक बार सब जन बोलो, कौन सा? एक्ट बेस्ड डेफिनेशन और सेक्शन बेस्ड डेफिनेशन। क्लियर है कंसेप्ट सबको? हाँ है ना? जोर से बोलो sir no. Now what is act based definition and what is section based definition? कतई जहर तरीके से सुनना वरना समझ में नहीं आएगा, ठीक है? एक्ट बेस्ड डेफिनेशन मतलब पूरे एक्ट में वो वर्ड अगर यूज होगा तो उसका एक ही मीनिंग निकाला जाएगा।
पूरे एक्ट में वर्ड यूज होगा तो उसका क्या मीनिंग निकाला जाएगा? एक ही। Let's take a very proper example, तो समझने में काफी आसानी होगी। Let's take environmental, environmental protection control act. सब जन बहुत अच्छे तरीके से ध्यान देना, क्या है बोले एक बार, एनवायरमेंटल, सब जन नाम बोलो क्या है, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन कंट्रोल एक्ट। अब ये एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन कंट्रोल एक्ट में मैं वर्ड यूज कर रहा हूं प्लांट। कौन सा वर्ड यूज कर रहा हूं? प्लांट। प्लांट के वजह से एनवायरमेंट प्रोटेक्ट होता है। प्लांट झाड़ के सेंस में हम ले रहे हैं, बोलो क्लाइंबर्स बेली के सेंस में हम ले रहे हैं, तो प्लांट के वजह से एनवायरमेंट प्रोटेक्ट होता है। एनवायरमेंट क्या होता है? प्रोटेक्ट। क्या झालं? ओके, प्लांट के वजह से एनवायरमेंट प्रोटेक्ट होता है। क्या होता है बोले एक बार? प्रोटेक्ट। सो प्लांट को अगर मैं एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन कंट्रोल Law में झाड़ के सेंस में यूज करने वाला हूं पूरे के पूरे एक्ट में, तो I will define in the act वाला section number 2, here plant mean in the sense of trees, in the sense of क्या बोले एक बार से ट्रीज, मतलब प्लांट का मीनिंग यहां ट्री करके आया। पर कोई ऐसा सेक्शन है जहां पे मुझे बताना है कि पोल्यूशन कौन सी चीजों की वजह से होता है, पोल्यूशन कौन सी चीजों की वजह से होता है, तो मुझे बोलना है फैक्ट्री की वजह से पोल्यूशन होता है, प्लांट मशीनरी की वजह से पोल्यूशन होता है, और मैंने उसके अंदर लिख दिया कि भाई प्लांट एंड मशीनरी की वजह से पोल्यूशन होता है। काय की वजह से पोल्यूशन होता है? प्लांट और मशीनरी। तो इसमें प्लांट का मतलब अगर मैं झाड़ लूं, क्योंकि ये कहां डिफाइंड है सेक्शन नंबर 2 में, अगर मैं ये ले लूं कि प्लांट का मतलब क्या है बोले एक बार, बेटा उधर जो भी चल रहा है जब तक मैं अच्छा हूं तब तक अच्छा हूं, नहीं तो मेरे को एडमिशन की कोई प्यास नहीं है। ये फाइनल वार्निंग समझना। कल 2 बार हुआ, आज तीसरे बार, इसके बाद वो एरिया डिस्टर्ब हुआ, प्रणाम। हम्म, अच्छे से ध्यान देना। आवाज ज्यादा हो रही है, कोई प्रॉब्लम है तो बोलो मुझे, लेकिन एक बंदे की वजह से 8-10 निपट जाएंगे, ये कहीं का न्याय नहीं है। कहीं का मतलब कहीं का नहीं, और आपका वो बेस्ट फ्रेंड भी क्यों ना हो, मेरे को उससे फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, पूरा ध्यान बोर्ड पे, बाकी अपन पढ़ते हैं, आ जाओ। ठीक है, सो अगर मुझे हंस सकते हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, होता है ऐसा बड़े बड़े क्लासों में छोटी छोटी। आगे, सो अगर पोल्यूशन को मेरे को डिफाइन करना है कि प्लांट और मशीनरी की वजह से पोल्यूशन होता है, क्या की वजह से होता है? प्लांट एंड मशीनरी। बहुत अच्छे तरीके से ध्यान देना, प्लांट एंड मशीनरी। तो यहां प्लांट अगर मैं यूज करूं और वो प्लांट डिफाइंड है सेक्शन 2 में ट्री के सेंस में, तो मैं ये बोल रहा हूं ट्री की वजह से पोल्यूशन होता है।
ऐसा कैसे चलेगा दीदी? अरे बोलो हाँ या ना। तो यहां मुझे प्लांट का मीनिंग अलग देना पड़ेगा। बोलो yes sir no. Everyone agrees to this? Everyone agrees to this? खुदा ना खास्ता अगर आगे जाके आप में से कोई ड्राफ्टमैन बन गया तो याद रखना मेरी गालियां खाने से बच जाएगा। बोलो हाँ या ना। सो यहां प्लांट को मुझे डिफाइन करना पड़ेगा उसी सेक्शन के नीचे एक्सप्लेनेशन में। जैसे कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में आप प्रोविजन पढ़ते थे और जब आपको प्रोविजन नहीं समझ में आती थी तो एक्सप्लेनेशन में एक एग्जांपल होता था, Mister A sold white horse to Mister B. हमेशा मिस्टर ए ही होता था, बी होता था, घोड़ा ही क्यों होता था आज तक समझ में नहीं आया। समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना। तो यहां पे एक्सप्लेनेशन में मुझे बोलना पड़ेगा here plant should be taken in the sense of machinery. Concept समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना। Plant should be taken in the sense of machinery. तो ये क्या हुआ? एक्ट बेस्ड डेफिनेशन। सब जन बोलो कौन सा डेफिनेशन? Act based. ये क्या हुआ? Section based. आ आ आ आ बोलो सिग्नल सिग्नल। अब आया कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना। जोर से बोलो सर नो। ये हुआ बेटा act based, section based, as per कौन सा कैटेगरी है सब जन बोलो? ड्राफ्टिंग। मुंडी उंडी झटको स्ट्रेट बैठो, वातावरण डबल खराब होने वाला है, अब तुम्हारे दिमाग का दही हो जाएगा। Coverage based definition is to be divided into two parts. एक होती है एग्जॉस्टिव और दूसरी होती है इंक्लूसिव। एक कौन सी बोले एक बार? एग्जॉस्टिव, दूसरी होती है inclusive. Anyone out there exhaustive inclusive? Yes please.
Sir exhaustive में जो भी लिखा हुआ था बस वही होता है उसमें, और इंक्लूसिव में उसमें लिखा है उसके अलावा भी बाकी सारी चीज़ें इंक्लूड हो सकती है।
Okay, exhaustive में जो लिखा होता है बस वही होता है, जो मैं बोलता हूं वो मैं करता हूं, और इंक्लूसिव जो मैं नहीं बोलता। समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना, यस और नो? तो exhaustive definition starts with the word क्या बोले एक बार से means. Inclusive start with the word includes. Any example? था था गुड्स की डेफिनेशन, गुड्स की डेफिनेशन याद है क्या था? Goods means any kind of movable property other than actionable claim and money and includes stocks, shares, growing crops or things which are formed or attached to the part of land which are agreed to be served at the time of contract. समझ में आ रहा है सबको? बोलो हाँ है ना। तो इसमें मींस और इंक्लूड्स था। और कोई एग्जांपल ऐसे रियलिटी वाला?
बताओ, सुनोगे दो मिनट के लिए? बोलो बताओ, ए, प्यार से बोलो, ऐसे सर प्लीज बताओ। लेट्स टेक एन एग्जांपल, दूध अंडे, दूध और बताओ वेज है या नॉन वेज है? हैं? आज तक सोचा ही नहीं सर। जो खाता होगा वेज है सर, अंडे तो वेज ही है, उसमें तो जान भी नहीं होती। बोलो हाँ या ना? इंडिया में अलग अलग टाइप के वेजिटेरियन है। हाँ, मतलब पहला वाला प्रॉपर वेजिटेरियन, वीगन वीगन, दूसरा दूध वाला वेजिटेरियन, तीसरा एगाटेरियन, चौथा रस्साटेरियन। मैं चिकन नहीं खाता, रस्सा खा लेता हूं। बोलो हाँ या ना? पांचवा मोकाटेरियन, मौका मिलने पे खा लेता हूं। बोलो हाँ या ना? छठवा छोड़ाटेरियन, अभी छोड़ा है बाद में खाऊंगा। अरे हाँ या ना? तो मेरा सवाल है दूध और अंडे वेज है नॉन वेज है? यस और नो? वेज और non veg? Any Jain out there? Jain people? Oh my God, कान बंद कर लो तुम लोग, मैं बोल रहा हूं ये कतई घटिया होने वाला, फिर मत बोलना सर क्या क्या बोल रहे हो, छी छी शिव शिव नहाना पड़ेगा। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? सो दूध और अंडे वेज है या क्या बोले एक बार से नॉन है। मेरे को इससे कोई लेन देन नहीं कि ये वेज है या नॉन वेज है, मेरे को डेफिनेशन समझानी है। तुम्हें खाना है खाओ, मत खाना है खाओ, एक दूसरे के सिर पे फोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब अगर मैं डिफाइन कर रहा हूं वेज को, and if I write it like this, veg means, veg means, और मैंने शानदार डेफिनेशन बनाई, veg means fruits, roots, leaves, stems, any part of plant और ट्री और climber. Veg means fruits, roots, leaves, stems और any part of plant और ट्री और क्लाइंबर। वो बेली को क्लाइंबर ही बोलते ना, ये मेरे को अभी पता चला लास्ट दो बैच में, अपना इंग्लिश कॉन्वेंट स्कूल नहीं था ना। सो, सब जन बोलो क्या है वेज मींस? बोलो fruits, roots, leaves, stem, any part of plant और ट्री और क्लाइंबर। ये क्या है बोले एक बार? वेज। अब जब मैं वर्ड यूज करता हूं बच्चों मींस, तो मींस जहां मैंने लगा दिया, जहां मैंने मींस लगा दिया, स्कोप रेस्ट्रिक्ट हो गया। ब्रैकेट में जितना लिखा है बस उतना ही वेज है, ये छोड़ के कुछ वेज नहीं है। यह फायदा होता है मींस का। जब तुमको डेफिनेशन को लिमिट करना है, क्या करना है? लिमिट, तो आप क्या लिखते हो? मींस। अब इस हिसाब से अगर मैं पूछूं दूध और अंडे, वेज है ये डेफिनेशन के हिसाब से? झाड़ दूध देता है, अंडे झाड़ पे लगते हैं, तोड़ो खा लो। अरे बोलो हाँ या ना, कैसा लगेगा झाड़ चल रहा है, अंडा दिया, पाक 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 पाक, बोलो यस और नो। सो दूध और अंडे, समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूं? तो इस डेफिनेशन के हिसाब से दूध और अंडे वेज नहीं है। ये हो गई जैन लोगों की डेफिनेशन। ये किसकी डेफिनेशन हुई? जैन। पर हम तो खाते हैं, हमारी कौन सी है? तो ऐसे किसी अंडा प्रेमी ने, ऐसे किसी अंडा प्रेमी ने, मोकाटेरियन आदमी ने ये डिफाइन किया, ठीक है, ये डिफाइन किया कि मेरे लिए अंडा वेज होना चाहिए। तो उसने क्या किया, उसने क्या किया, उसने बोला वेज इंक्लूड्स, वेज इंक्लूड्स, और आगे सिर्फ लिख दिया milk and eggs, full stop. कतई सेल्फिश आदमी है। सो उसने क्या लिखा, वेज इंक्लूड्स मिल्क और क्या बोले एक बार से एग्स। अगर मैं ये बोलूं कि बाहर पांच लोग खड़े हैं, ठीक है, और मैं ये बोलूं those five people are included in the class, मतलब तुम सब नहीं हो, तुम हो बट वो इंक्लूड है ना, वो भी है, और तुम, मतलब भैया इंक्लूड के तो दो मीनिंग निकल गए, एक जो अझुम्ड है, एक जो क्या, जैसी बोली वैसी भाषा, एक जो क्या है बोले एक बार, अझुम्ड है, एक झुम्ड, क्लियर है? एक जो क्या है सब जन बोलो, अझुम्ड है, और एक जो क्लैरिफाई किया जा रहा है, क्लियर है? तुम क्लास में हो, ये तो झुम्ड है ना, तुम तो झुम्ड हो, अरे बोलो हाँ या ना। पर बाहर के लोग, बाहर के लोग बोलो बोलो, बाहर के लोग क्लैरिफिकेशन, मतलब अब अझूम क्या होगा? अझूम ये वाला किस्सा होगा कि भैया fruits, roots, leaf, stem, any part of plant और ट्री और क्लाइंबर इज अझूम्ड। इज क्या बोले एक बार, अझूम्ड। पर क्लैरिफिकेशन में हमने नई चीज ऐड कर दी मोकाटेरियन लोगों के लिए, मिल्क और एग्स, कि अब शान से खाएंगे। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? ये फायदा होता है आपके मीन्स और इंक्लूड्स का। सेल ऑफ गुड्स एक्ट के डेफिनेशन को थोड़ा सा रिवाइज करना, थोड़ा सा इमीडिएटली समझ में आएगा। Goods means any movable property. Exception बनाना था other than actionable claim and money, छोड़ दिया तो any kind of movable property काफी था।
कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी, इमूवेबल जिसको किधर हिला नहीं सकते, मूवेबल पकड़ के इधर उधर लेके चल जाओ किधर भी। अच्छा सोचो रे, अब ऐसे सिचुएशन में अगर मैं बोलूं गुड मींस मूवेबल प्रॉपर्टी तो बात खत्म थी। फिर लोगों ने लघु शंका, दीर्घ शंका, बोले बहुत जोर से आई वाली शंका, बोले ठीक है मूवेबल प्रॉपर्टी, व्हाट अबाउट क्रॉप्स, गेहूं लगे हैं झाड़ पे, गेहूं लगे हैं झाड़ पे, अभी तक नहीं कटा, अभी तक इमूवेबल, अभी तक नहीं कटा, क्या हुआ? इमूवेबल। तो इसे गुड्स मानू या नहीं मानू? कंफ्यूजन। जैसे मिल्क और एग्स का कंफ्यूजन है वैसे ही उसका कंफ्यूजन। बोलो हाँ या ना? कोई सॉइल है, सॉइल बिल्डिंग मानते हैं ना, सॉइल, मुरुम निकाला, वो रहता है ना मुरुम, गिट्टी वगैरह, अभी जब तक जमीन में थी तब तक इमूवेबल थी, खोद के निकाली मूवेबल। बंदा सोच में पड़ गया गुड्स मानू नहीं मानू। तो इनके क्लैरिफिकेशन के लिए इंक्लूड बनाना पड़ा कि भाई good means a movable property वो तो है, पर तुम जैसे लोगों के लिए जिनको शंका कुशंका लघु शंका जोर की शंका आई है, उनके लिए कि भाई आपकी लैंड से अटैच्ड या लैंड के ऊपर कोई भी चीज है और आप कंफ्यूज हो, अगर वो निकाली जा सकती है तो हम उसको भी क्या मानेंगे? गुड्स। आ, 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 आ। सर फाउंडेशन में पढ़ी, इंटर पे आके समझ में आई, वो भी पास होने के बाद। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? जोर से बोलो सर नो। ये फर्क होता है इंक्लूसिव एग्जॉस्टिव। यहां तक आइडिया क्लियर है पक्का? Everybody damn sure, diamond clear? उधर लास्ट बेंच है सर नो, पक्का समझ में आया सबको? इसमें कोई दिक-, किसी को दिक्कत है? आगे बढ़ू पक्का? दो चीजें मैंने कवर कर ली। सबसे पहले एक्ट का पहला पार्ट क्या होता है? जोर से और जोर से, और जोर से। शानदार। उसके अंदर कितनी चीजें? पहला शॉर्ट टाइटल, तूफान। शॉर्ट टाइटल कितना भी लॉन्ग हो शॉर्ट ही माना जाएगा, क्लियर है? दूसरा एक्सटेंट, कितना? ज्योग्राफिकली एप्लीकेबिलिटी। तीसरा कमेंसमेंट, मतलब डेट कौन से दिन से अप्लीकेबल होने वाला है। डेफिनेशन कितने कैटेगरीज में? पहला ड्राफ्टिंग, दूसरा कवरेज। ड्राफ्टिंग में कितने? दो। सब बोलेंगे ड्राफ्टिंग में कितने? दो। पहला, दूसरा कवरेज, दो। कौन कौन से? एग्जॉस्टिव, इंक्लूसिव। एग्जॉस्टिव मतलब करो, सब लोग करो, एक्शन करो सब जन। एग्जॉस्टिव मतलब रेस्ट्रिक्टेड, बोलो एग्जॉस्टिव मतलब, एक और एग्जॉस्टिव मतलब नहीं, उधर ही रोकना है, ठीक है। एग्जॉस्टिव मतलब ए भाई तो एक्शन करो, लेट्स गो। एग्जॉस्टिव मतलब रेस्ट्रिक्टेड, इंक्लूसिव मतलब आने दो। क्लियर है कंसेप्ट सबको? हाँ है ना? जोर से बोलो ऐसा ना। यहां तक किसी को कोई दिक्कत? नेक्स्ट वाला, अगला, बड़े अच्छे से, कतई अच्छे से ध्यान देना। यहां पे तुमने जो पढ़ा था उसको अपन टेस्ट कर रहे हैं, वैसे अभी तक वही कर रहे थे पर थोड़ा और आगे, ठीक है, लेट्स गो। अगला पार्ट आता है चैप्टर। चैप्टर मतलब सर मेरा दोस्त चैप्टर है, बोलो चैप्टर मतलब what is chapter? Chapter means chapter क्या? अबे साले, ओके, चैप्टर मतलब एनीवन नहीं पता? अच्छा ये पता है कॉसी कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्टिंजेंट कॉन्ट्रैक्ट, वो जो कॉन्टिंजेंट और कॉसी कॉन्ट्रैक्ट एक झुंड में लिखे थे उसे कहते हैं चैप्टर, ठीक है। Chapter means a group of section, group of section talking about same thing, talking about same same thing. Concept समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? जैसे अगर मैं सिंपली बोलूं तो ऑफर से रिगार्डिंग जितनी भी केसेस थी और जितने भी प्रिंसिपल्स थे एक चैप्टर में आए। इसेंशियल्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट एक चैप्टर में है, कंसिडरेशन का पूरा एक चैप्टर था, उसमें नो कंसिडरेशन नो कॉन्ट्रैक्ट भी घुसेड़ा गया था, जिसमें out of love and affection भी था। वैलेंटाइंस आ रहा है, तो इनका एक चैप्टर हुआ, इनका एक क्या हुआ? चैप्टर। कंसेप्ट समझ में आ रहा है? वैसे ही कंपनीज एक्ट में अपने 148 सेक्शन में 10 चैप्टर्स है। कितने चैप्टर्स है? 10। फॉर एग्जाम्पल कंपनी के इंकॉर्पोरेशन के बारे में जितने सारे सेक्शन है एक जगह पे, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं बोलूं तो सेक्शन नंबर 3 से लेके section 22 is regarding incorporation of company, chapter 2। Chapter कौन सा? 2। कंसेप्ट चैप्टर 1 क्या होता है हर एक का? सेक्शन 1, सेक्शन 2, प्रिलिमिनरी, ये चैप्टर 1 होगा हर Law का। क्लियर है? सेक्शन 1 सेक्शन 2 जिसमें होगा प्रिएम्बल और डेफिनेशन, ये होगा चैप्टर 1। चैप्टर 2 से कंटेंट शुरू होगा। कंसेप्ट समझ में आया? तो further chapters are divided into sections मतलब प्रोविजंस। सेक्शंस मतलब क्या बोलो बच्चों? Provisions. Sections are further divided into sub section. जैसे ऑफर का डेफिनेशन 2 सबसेक्शन ए, ए सुन ऑफर, बोल एक्सेप्टेंस।
बी बोल, यस और नो? प्रॉमिसॉर, प्रॉमिसी, टू सी, कंसी, प्रॉमिसॉर, प्रॉमिसी, कंसी, दर्शन, टू डी। अरे बोलो ना हाँ या ना। तो ये सब सेक्शन हुए। ये क्या हुए बोले एक बार? Sub section. Subsection further divided into clauses, clauses further divided into sub clauses, और बीच में ही कहीं तो भी एक आधी बार ऐसा बीच में प्रोवाइडेड दैट, काई को क्या मालूम प्रोवाइडेड, तो ये क्या होता है? ये किधर भी आ सकता है। तुम सेक्शन पढ़ रहे हो, provided that, subsection provided, clause provide, sub clause, अभी इसको तो छोड़, नहीं provided. What is this provided that? This is called as proviso. Proviso. देखो प्रोविजन और प्रोविजो दोनों में डिफरेंस है। हाँ, आज तक तो एक ही लग रहा था। प्रोविजन और प्रोविजो दोनों में क्या है? डिफरेंस है। ठीक है, ऐसे हाथ करो ऊपर। एक क्या है? प्रोविजन, एक क्या है? कैमरा के सामने नहीं, हाँ। सो एक क्या है? प्रोविजन, एक क्या है? प्रोविजो। प्रोविजन कुछ बोलता है, सब जन करो। प्रोविजन कुछ, प्रोविजो उसको काटता है। सब जन बोलता है, बोलता है, दिन भर करते रहना आज, घर जाने के बाद भी। ठीक है, मम्मी बोली आ गया मेरा बेटा, मम्मी कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना। प्रोविजन कुछ बोलता है, प्रोविजो काटता है। प्रोविजन ने जो बोला उसको एक्सेप्शन बनाने का काम प्रोविजो का। कंसेप्ट समझ में? एक्सेप्शन कि भाई this section is not applicable to agricultural income, agricultural income exempt from tax, provided that agricultural income, agricultural company distributing to the shareholder is taxable as a dividend distribution tax. नहीं समझा होगा पर एक्सेप्शन तो समझ में आया। आइडिया क्लियर है मैं क्या कह रहा हूं? ये आगे समझ में जरूर आएगा। एग्रीकल्चरल इनकम कंपनी का है पर डिविडेंड इनकम तो शेयर होल्डर का है। क्लियर है? दोनों में फर्क है, बस इतना याद रखना। क्लियर है? सो प्रोविजो काटता है, चीजों को एक्सेप्शन बनाता है। क्लियर है? सो वापस से प्रोविजन, एवरीबॉडी एक्शन के साथ प्रोविजन। उधर मैडम टेंशन में, हाँ बोलो प्रोविजन और प्रोविजो। आइडिया क्लियर है मैं क्या कह रहा हूं? जोर से बोलो सर ना। कई बार प्रोविजो क्लैरिफिकेशंस भी दे सकते हैं डिपेंडिंग ऑन सिचुएशन। ठीक है, सो हमने तीन आइडियाज खत्म कर लिए, एक बार वापस रिवाइज करो फटाफट। पहला प्रियम्बल, प्रियम्बल में फटाफट कितनी चीजें? तीन, एस ई सी, क्या? Scope, short title, extend, commencement. उसके बाद में डेफिनेशन, कितने पार्ट? दो। पहला ड्राफ्टिंग, दूसरा कवरेज। ड्राफ्टिंग में दो, और कवरेज में एग्जॉस्टिव, इंक्लूसिव। क्लियर है कंसेप्ट? फिर आए चैप्टर पे। Chapters is a group of section talking about the same thing. Clear है? उसको divided into section, into subsection, into clause, into sub clause और प्रोवाइडेड दैट। एक ही प्रोविजो होगा तो प्रोवाइडेड दैट, दूसरा प्रोविजो आया प्रोवाइडेड फर्दर दैट, तीसरा प्रोविजो प्रोवाइडेड ऑल्सो दैट, चौथा प्रोवाइडेड फर्दर ऑल्सो फर्दर, खेलते रहना। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? आगे ये चीज होने के बाद में नेक्स्ट वाला चैप्टर के बाद we are taking fourth element, chart बढ़ता जाएगा। Next are called as exceptions. क्या बोले एक बार? एक्सेप्शन भी डेफिनेशन की तरह कैटेगरीज नहीं, पर दो पार्ट में डिवाइड होते हैं, act based exception, section based exception. जैसे इन, <coughs> इनकम टैक्स एक्ट, ये एग्रीकल्चरल इनकम को लगता ही नहीं है। Income tax act agricultural income को लगता ही नहीं है। समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूं? So income tax act agricultural income को नहीं लगता, ये एक्ट का एक्सेप्शन हो गया। ये काय का एक्सेप्शन हो गया? एग्रीकल्चरल इनकम। लेकिन शायद आपने सुना होगा आपके पेरेंट्स से, गलती से कभी तो भी, कि भैया आपका इनकम अगर आप लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी निकालने के लिए सेक्शन 80C में इन्वेस्ट करो, गलती से सुना होगा कि लाइफ इंश्योरेंस का प्रीमियम पे किया तो उतना इनकम एग्जम्प्ट हो जाता है। समझ में आ रहा है? सुना है कभी पप्पा मम्मी से? अभी जब सीए करोगे, पप्पा का सैलरी रिटर्न, मम्मी का रिटर्न वगैरह फाइल करोगे तो समझ में जरूर आएगा। करना है, हाँ, घर का चार्टर्ड अकाउंटेंट है, करना जरूरी है। सो एटीसी के अंदर जब आप इनकम डालते हो किसी भी इंश्योरेंस पॉलिसी में तो वो एग्जम्प्ट होगा। ये हो गया क्या बोले एक बार से? सेक्शन बेस्ड एक्सेप्शन। कौन सा बोले एक बार से? Section based. क्लियर है कंसेप्ट? एक्सेप्शन के बाद अगर आपने कोई खतरनाक कृत्य कर दिया है तो आता है बेटा कॉन्ट्रावेंशन एंड पेनल्टीज। कॉन्ट्रा, सब जन बोलेंगे कॉन्ट्रावेंशन एंड क्या बोले एक बार से? पेनल्टीज। कॉन्ट्रावेंशन मतलब बच्चों एनीवन बोलो, कॉन्ट्रावेंशन मतलब हाँ, Law को ब्रेक कर देना, रूल्स को तोड़ देना, किसी की नहीं सुनना, बोलो हाँ या ना। जैसे मैं अगर तुमको बोलूं तुमको कंपनीज एक्ट फॉलो करना है, क्यों फॉलो करना है? नाम सैंडी, ओके सैंडी, सैंडी ने एक कंपनी बनाई सांडा लिमिटेड।
कार्यक्रम की पात्र घटनाएं काल्पनिक, वास्तविक जीवन से कोई संबंध नहीं। यदि किसी घटना के साथ समानता होती है मात्र संयोग कहा जाएगा। ठीक है। सैंडी ने कंपनी बनाई, क्या बोले एक बार? सांडा लिमिटेड। ठीक है। सैंडी ने कंपनी बनाई थी प्रॉफिट कमाने के लिए, पर आया नहीं प्रॉफिट। सैंडी फ्रस्ट्रेट हो गया। सैंडी बोले अब क्या करूं जिंदगी के अंदर, प्रॉफिट तो आ नहीं रहा, सीए करके भी पैसा नहीं मिला। अपन सीए क्यों करते हैं? पैसे के लिए, हाँ ना। सीए करके पैसा नहीं मिला, प्रॉफिट। तो सैंडी ने सोचा मैं फ्रॉड करूंगा। मैं क्या करूंगा? फ्रॉड। उसने विजय माल्या का एक फोटो लगाया, नीरव मोदी का, हर्षद मेहता का, हर रोज हाल चढ़ा था, ए फ्रॉड देवा। और सैंडी ने तूफान तरीके से क्वालिफाइंग फ्रॉड किया, चार हजार करोड़ पैसा आया। तो सैंडी ने लोग अपॉइंट किए, एम्प्लॉय, सब एम्प्लॉइज, वर्कमैन, सेक्रेटरी, सेक्रेटरी। और एक दिन सैंडी फ्रॉड वॉड करके अपने कैबिन में सेक्रेटरी के साथ बैठा था। डिस्कशन, डिस्कशन, गलत मत सोचो, डिस्कशन चल रहे थे कि कैसे बढ़ाया जाए कंपनी का प्रॉफिट। समझ में आ रहा है? डिस्कशन चल रहे थे कि कंपनी का प्रॉफिट कैसे बढ़ा, क्या कर। और जैसे ही ये फ्रॉड की खबर लगी मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स को, दीदी आई ना, निर्मला दीदी, डीटी वाली जो है वही इधर है मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स में, same to same, exactly ditto. दीदी आई पूरी सिलेबस को लेके, बारात वारात को लेके, सबको लेके आई ना, सीबीआई ये वो फलना ढकना, पुलिस ऑफिसर, चमचे सब आए, सब आए, कंपनी में एंटर किए। सैंडी का केबिन का दरवाजा बंद था। अरे तो इट इज, अरे तुम समझो यार, कंपनी की सीक्रेट मीटिंग होती है ना यार, कि ऐसे इंफॉर्मेशन बाहर थोड़ी लीक होने देंगे ना यार, खाते जिंदगी के अंदर। दीदी ने दरवाजा बजाया, दरवाजा खोलो। सैंडी बोलता है डिस्टर्ब मत करो। अरे मीटिंग चल रही है। दीदी बोले मैं निर्मला सीतारामन हूं, दरवाजा खोलो। सैंडी बोले ओ माय गॉड, है ना। सैंडी ने दरवाजा खोला ही नहीं। दीदी ने बोला दया दरवाजा तोड़ दो, ढिशाओ। सैंडी एकदम संभल गया, कोट पहन लिया। अरे अरे सुनो, कोट पहना, अरे आदमी कोट और शर्ट और पैंट पहनता है तो पढ़ाते हो कोट भी निकाल, अरे समझो ना यार। तो सैंडी ने कोट पहन लिया। निर्मला मैम ये क्या कर रहे हो? बोले ये तो, अरे फ्रॉड की बात कर रही हूं। बोले मैं, काय की बात कर रही हो? फ्रॉड? अरे अच्छा वो, हाँ वो भी मैंने किया है। बोले 4000 करोड़, हाँ तो छोटी मोटी चीजें सीए किया है, कुछ तो नॉलेज का फायदा उठाऊंगा। कोई नहीं, बोले पेनल्टी भर दो, मल्टीप्लाइड बाय 3 टाइम 12,000 करोड़। सैंडी बोले दीदी माना Law तुम्हारा है, माना तुमने बड़े अच्छे से बनाया है, माना उसके ऊपर अमेंडमेंट भी लाए हैं, पर मैं क्यों फॉलो करूं? क्यों फॉलो करें हम? वाई? क्या जबरदस्ती है तुम्हें Law फॉलो करने की? मेरे को नहीं करना, कल बोल दो मेरे को नहीं भरना टैक्स, जाओ जो उखाड़ना है उखाड़ लो, उखाड़ लेंगे। सब बोल दो मेरे को नहीं भरना टैक्स, मेरे को नहीं फॉलो करना Law, काय का Law, कौन सा Law, नहीं देखना मेरे को Law. क्यों फॉलो कर रहे हो Law?
Ignorance of law is no excuse.
Ignorance of law is no excuse. Sentence बड़ा प्यारा है, फाइनल के बच्चे तो इसको खाने के साथ भी खाते हैं। मैं खुद भी पूछूं sir ignorance of law not excuse. अबे पब्लिक कंपनी कितने member, ignorance of law not, अबे तो सेंटेंस बड़ा प्यारा, सही बोला, पर मुझे एक इग्नोरेंस वर्ड का मीनिंग चाहिए अब, ठीक है? मुझे इग्नोरेंस वर्ड का मीनिंग सुनना बड़े अच्छे से, ठीक है? तुम क्लास में बैठे हो, पहले दिन क्लास में आके तुमने सिर्फ दो चीजें की, एक तो कितने बच्चे हैं वो देख के मेरा इनकम कैलकुलेट किया, और दूसरा अपने से कंपेटेबल कोई है क्या ये देख लिया, चेक किया नहीं किया, है ना कोई दिख रही क्या, भाई भाई भी भाभी भाभी बोलो हाँ है ना, यस और नो। अब अगर तुम कंसिस्टेंटली किसी लड़की को देखे जा रहे हो और लड़कियां किसी लड़के को कंसिस्टेंटली देखे जा रहे, पर वो तुम्हें देख ही नहीं रहा, घासी उसको पता ही नहीं तुम क्लास में हो, उसको पता ही नहीं तुम। अब जिसको पता नहीं तुम क्लास में हो, क्या वो तुम्हें इग्नोर कर रहा है? क्या तुम्हें इग्नोर कर रहा है वो? उसको पता होगा तो इग्नोर करेगा ना, उसको पता होगा तो इग्नोर करेगा, लेकिन उसको पता ही नहीं तुम हो तो तुम तो नॉन एग्जिस्टिंग हो, तो इग्नोर क्या घंटा करेगा? Ignorance of law is not excuse माना, पर इग्नोर कब किया जा सकता है? जब मुझे पता है ऐसा कोई Law है। समझो मुझे पता ही नहीं ऐसा कोई Law है। चलो कंपनीज एक्ट तो तुम्हें पता है, तुम सीए कर रहे हो, इंडिया में Law है narcotic drugs and psychotropic substances act, सस्ते नशे के खिलाफ वाला Law है इंडिया में। और नॉन बेलेबल ऑफेंस है भाई, गांजा पी के देखो जेल में डाल देंगे ना, जिंदगी भर वहां नशे मनाते रहोगे तुम, बेल भी नहीं मिलेगा ना, सच्ची तुम्हारी कसम, नॉन बेलेबल ऑफेंस है। तुम्हें पता था? नहीं, तुमने इग्नोर किया। नहीं, ऐसे कैसे नहीं, तुमने इग्नोर किया, बिल्कुल किया, बोलो हाँ है ना। एक और Law है, stray dogs protection animal control law, stray dogs protection animal control law या स्ट्रे एनिमल कंट्रोल Law बोल लो, ठीक है। डॉग का तो एग्जाम्पल है। तुमने रास्ते से जाते जाते कुत्ते को किक मारी, बिशुम, वो चिल्लाते चिल्लाते गया, आ, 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 आ। तुमको पता है इस चीज के लिए तुमको सात से दस महीने की जेल हो सकती है। सर सच्ची? नहीं भाई, नहीं, तुमने इग्नोर किया ना, तुमने तो इग्नोर किया। सलमान खान ने हिरन को मारा था, वैसे हिरनिया मारता है, समझने में समय लगा। हाँ, सलमान खान ने हिरन को मारा था, wild life animal protection control law. नहीं, तुमको पता था क्या? तुमने इग्नोर किया। सलमान ने तो पूरा ही इग्नोर कर दिया। बोलो हाँ या ना? तो भैया इग्नोर तो उस चीज को करते हैं ना जो पता है। मैं कंपनीज एक्ट क्यों फॉलो करूं? ठीक है, अगर मेरे को कोई Law ही नहीं पता, कंपनीज एक्ट छोड़ो, मुझे कोई Law ही नहीं पता ऐसा Law एग्जिस्ट भी करता है, क्या तुम्हें सब Law पता है जो इंडिया में एग्जिस्ट करते हैं? नहीं। वो तो कोर्ट में जाने के बाद पुलिस ने पकड़ लिया, दो डंडे पड़े, तब जाके पता चला अरे ऐसा भी Law होता है। तो तुम्हें Law ही नहीं पता तो तुम इग्नोर नहीं कर सकते। अब Law ही तुमको नहीं पता, चलो Law ही नहीं पता तो तुम क्यों मानो इसको, कहां लिखा है मानने के लिए? जैसे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल नंबर 19 में फ्रीडम ऑफ स्पीच है, वैसे ही 245, 246 के अंदर ये भी है एक्सप्लेनेशन में, whatever law is made by the parliament should be applicable to every person who is in the territory of the India. Territory of the India. What is territory? 200 तक मत जाना, वो डीटीजीएसटी अपनी लिमिटेड है थोड़ी, इतना लंबा कौन जाएगा? तो बोलो मेरे देश की धरती और उसके, जोर से बोलो मेरे, तुमको स्टार्टिंग का म्यूजिक चाहिए क्या गाना गाने के लिए? आ, अब बोलो हाँ, मेरे देश की धरती, मेरे दे, अब देखो कैसा आया, बराबर है। मेरे देश की धरती और उसके 12 नॉटिकल माइल्स, मेरे देश की धरती, बोलो क्या बोलना है? मेरे देश की धरती और उसके, मेरे देश की धरती, समझ में आ रहा है? 12 नॉटिकल माइल्स तक के समंदर में अपना एरिया है। किसका? अपुन का एरिया है। समझ में आ रहा है? ऐसा गवर्नमेंट बोलती है। समझ में आ रहा है कि इधर जो भी तुम कांड करेगा अपन तुमको पकड़ के पेलेगा। कंसेप्ट समझ में आ-, अरे बोलो हाँ या ना। बजरंगी भाईजान मूवी देखिए, एंड में वो बच्ची को इंडिया और पाकिस्तान के बॉर्डर के बीच में ऊपर फेंक देता है। हर बोले, बोलो हाँ है ना। मूवी वही खत्म हो जाती है, बच्ची हवा में ही है। अरे यस और नो, वो इंडिया है क्या? और वो इंडिया है तो बच्ची को अप्लीकेबल है क्या? बिकॉज वो तो हवा में है, वो तो जमीन से भी नहीं जुड़ी है अभी तक। तो बोलो इंडिया है क्या? हाँ, 12 नॉटिकल माइल्स ना, मतलब पाकिस्तान भी आ जाएगा अंदर। याद रखना 12 नॉटिकल माइल्स समंदर में, क्लियर है कंसेप्ट? समंदर में, ठीक है। जमीन पे जहां बॉर्डर खींची गई बात खत्म, L O C, line of control, clear है। और जो बीच में सलमान खान खड़ा है वो एरिया किसका है? पाकिस्तान का नहीं, इंडिया का, आधा 50-50 नहीं, किसका है? वो यूनाइटेड नेशंस का एरिया है। किसका? United Nation. बच्ची भी किसकी? नहीं। आगे, सो कॉन्ट्रावेंशन एंड पेनल्टी। तो भैया आर्टिकल 245, 246 और उसका एक्सप्लेनेशन ये बोलता है कि हम कंपनीज एक्ट इंडिया के उन सब लोगों को अप्लाई करेंगे जो इंडिया में रहते हैं। कंसेप्ट समझ में आया पक्का? बोलो हाँ है ना। इसीलिए जब सांडा ने फ्रॉड किया तो उसको पेनल्टी पे करनी पड़ेगी या नहीं करनी पड़ेगी? देखो उसने फ्रॉड कहां किया? मेरे देश की धरती और उसके मेरे कंसेप्ट समझ में आया। अब अगर तुमने कॉन्ट्रावेंशन किया तो तुमको तीन तरीके की चीजें हो सकती है। अब ये बड़े अच्छे से ध्यान देना, फाइनल वालों को भी नहीं समझता। हाँ, पहली चीज लग सकती है तुमको डैमेजेस। क्या लग सकती है? दूसरी चीज तुमको लग सकती है पेनल्टी। क्या लग सकती है? और तीसरी चीज जेल।
जेल पे अच्छा डिस्कशन है, पहले अपन इधर वाले दो कवर करते हैं, जेल में बड़ा इंटरेस्ट होगा नहीं तुम्हें। पहले डैमेजेस, बहुत डिटेल में पढ़ा रहा हूं, अच्छे से ध्यान देना, बहुत जरूरी है। ये फाइनल के भी बच्चों को नहीं पता होता। जज सुना है? जज, काला कोट कौवा, बोलो हाँ है ना। मजिस्ट्रेट सुना है? मजिस्ट्रेट, मजिस्ट्रेट भी सुना होगा, सबने सुना है आई गेस। उधर पूरा अंडमान निकोबार में भी मजिस्ट्रेट है। अरे बोलो ना हाँ है ना, सुना है या नहीं सुना है? एवरीवन मजिस्ट्रेट भी पता है? What is difference between जज मजिस्ट्रेट? चलो एक और ऐड कर दूं, what is difference between justice, जज एंड मजिस्ट्रेट? क्योंकि मैंने सुना कुछ लोगों को चीफ जस्टिस भी बोला जाता है। कर लो थोड़ा सा गुफ्तगू कर लो कि किसी को पता हो तुम्हारे में से। सर शक्ल देख के तो नहीं लगता इसको पता होगा। <laughs> बोलो हाँ है ना। सुनोगे? डिटेल में जाऊं चलेगा, कंटेंट फेंक के मारू चलेगा, पर फाइनल तक के याद रखना। प्रॉमिस करो फाइनल तक के। बोलो वादा रहा, जोर से बोलो वादा रहा। फाइनल पे वापस नहीं पढ़ाऊंगा, याद रखना। आओगे ना पक्का? सर इधर ही डेमो चल रहे हैं। सो पहले क्या बोले एक बार डैमेजेस, दूसरा क्या है बोले एक बार पेनल्टी। बड़े अच्छे से ध्यान रखना मैं क्या बोल रहा हूं। तुम्हारा समझो कोई घर था, तुम्हारा है अभी होगा, सॉरी, तुम्हारा कोई घर होगा, बचपन में ड्राइंग बनाई है, घर ड्रॉ करो, सबके घर एक जैसे होते थे, ट्रायंगल, रेक्टेंगल, दो डंडिया, ये इधर ऐसा, ये इधर बंद और इधर खिड़की कंपलसरी। अच्छा रॉड, हाँ रॉड, उसमें भी थोड़ा कोई क्रिएटिव होगा तो पीछे बंदा, हाँ, और जो बहुत क्रिएटिव होगा इधर बीच में एक गोला, उछल उछल के क्रिएटिविटी आ रही है। और इधर दरवा, दरवाजा भूल गए तो बाहर कैसे निकलेंगे? अब समझो तुम्हारा घर है, लेट्स इमेजिन तुम्हारे घर के ऊपर किसी ने कब्जा कर लिया, समझो एक्स ने तुम्हारे घर के ऊपर कब्जा कर लिया। <laughs> समझो एक्स ने तुम्हारे ऊपर घर के ऊपर कब्जा कर, एक्स होती ही ऐसे है, ठीक है कोई बात नहीं, एक्स ने तुम्हारे घर के ऊपर कब्जा कर लिया, अब तुम एक्स के साथ दो सलूक कर सकते हो।
एक तो तुम एक्स को सिर्फ मांग सकते हो डैमेजेस। क्या मांग सकते हो? डैमेजेस, कि भाई खर्चा दे, जितने दिन घर यूज किया रेंट चुपचाप पे कर, ठीक है, बात खत्म कर, गेम ओवर, ना तू मेरा ना मैं तेरा, यही किस्सा खत्म, ठीक है, ये बात यहां खत्म हो सकती है। पर तुम्हारा ईगो हर्ट हो गया, आता माझी सटकली, कुछ बड़ा ही धोखा दे दिया इसने। अब तुम चाहते हो डैमेजेस नहीं चाहिए, हाँ, पैसा बहुत है, उसको समझ में आना चाहिए कि मेरे साथ क्या किया। समझ में आ रहा है? हाँ है ना? तो तुम चाहते हो कि उसको लगे भैया पेनल्टी, और मन करता है उसको हो जाए जेल। एक तो पेनल्टी, आग नहीं लगानी है, कबीर सिंह भी ऐसा नहीं था, वाना वाह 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 आगे। सो तुमको उसे लगानी है पेनल्टी या फिर करवाना है जेल। अगर तुम सिर्फ खुद खुद का देख के बात खत्म करना चाहते हो तो this is called civil case, this is called civil case. Damage दो, बात खत्म करो, मेरे को कुछ नहीं करना है तुम्हें, मेरे को मेरा पैसा दो, मेरे को कुछ, मैं भगवान आदमी है, मेरे को छोड़ दो, पर मेरे को मेरा पैसा चाहिए, अपॉर्चुनिटी फॉर गॉन। लेकिन तुम देना चाहते हो उसको अच्छा सबक, पेनल्टी और जेल की डिमांड कर रहे हो कोर्ट में, this is a criminal case. Civil court में जो बैठता है उसे कहते हैं जज, क्रिमिनल कोर्ट में जो बैठता है उसे कहते हैं मजिस्ट्रेट। समझ में आया? लेकिन ये वही तक सही है जहां तक ये डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के नीचे वाले कोर्ट्स की बात की जा रही है। डिस्ट्रिक्ट मतलब जिला न्यायालय। कई बार तुमने सुना होगा जिला और सत्र न्यायालय। नाउ पुणे जिला न्यायालय will cover every other town in Pune district, मतलब Pune, Pimpri Chinchwad, Baramati, everything. This is district court, जिला न्यायालय। क्लियर है कंसेप्ट? लेकिन अगर तुम सिर्फ पुणे सिटी का कोर्ट देखो, सिर्फ सिटी का, डिस्ट्रिक्ट नहीं, सिर्फ पुणे सिटी, पिंपरी चिंचवड़ भी नहीं, सिर्फ पुणे सिटी का कोर्ट देखो, तो उसे कहा जाता है बेटा फर्स्ट क्लास कोर्ट या सेकंड क्लास कोर्ट। और फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास में ही सिर्फ जज और मजिस्ट्रेट होते हैं, सिर्फ फर्स्ट क्लास और सेकंड क्लास में। जब आप चले जाते हो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, जिला न्यायालय के ऊपर, वहां आ जाएंगे सिर्फ जज, वहां आ जाएंगे सिर्फ जज। थोड़ा और डिटेल जाओ, दो मिनट चलेगा, बात निकली है तो चलेगा, बोलो हाँ है ना। मतलब बात कुछ ऐसी है, बहुत सिंपल सी बात है, अगर आप समझने की कोशिश करो दो मिनट में हो जाएगा। First class second class court, they only govern city और टाउन। सिटी और क्या बोले एक बाजू से टाउन। इसमें अगर क्या है बोले एक बाजू से सिविल, तो कौन है बोले एक बाजू से जज। इसमें अगर कौन है क्रिमिनल, तो क्या है मजिस्ट्रेट। समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? इसके ऊपर अगर अपील करनी है, अपील, तो तुम जाते हो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट मतलब जिला न्यायालय, जिला न्यायालय, समझ में आ रहा है? जिला न्यायालय में सिविल हो या जिला न्यायालय में क्रिमिनल हो, लेकिन इन दोनों के जज को जज ही कहा जाता है। इनमें मजिस्ट्रेट नहीं होता। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में मजिस्ट्रेट होता है क्या? नहीं। इसके ऊपर तुम चले जाओगे हाई कोर्ट, तो अब यहां नया सेंस आएगा, जस्टिस। इसे क्या बोला जाता है? जस्टिस। हाई कोर्ट के जज नहीं, हाई कोर्ट के जस्टिस होते हैं, chief justice of high court. Clear है कंसेप्ट? लोग नॉर्मली उसको जज बोलेंगे कि वो बंदा भी हाई कोर्ट में जज है, वो जज नहीं है, वो जस्टिस है। क्लियर है कंसेप्ट सबको? हाँ है ना? और उस पर आता है सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट में जो बैठते हैं उसे भी क्या कहते हैं? जस्टिस। और सुप्रीम कोर्ट के हाईएस्ट जज को कहते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट कितने हैं? एक ही है। हाई कोर्ट कितने हैं? लगाओ बोली। 37 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज है, तो कितना हाई कोर्ट होने चाहिए? 37। तो जम्मू कश्मीर अलग हुआ सर, 36, बराबर है। मतलब महाराष्ट्र और गोवा का हाई कोर्ट अलग अलग है, एक ही है पक्का? आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, उत्तरांचल और उत्तर प्रदेश। इंडिया में 37 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज के लिए 24 हाई कोर्ट्स है, सिर्फ 24। उसमें गोवा महाराष्ट्र एक ही आता है, वो उधर आसाम, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, नागालैंड एक। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? आंध्र प्रदेश, तेलंगाना एक, उत्तरांचल उत्तर प्रदेश एक। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? तो ये चीज को डिस्ट्रिक्ट कोर्ट कितने मेरे को नहीं पता, जितने जिले नियरली उतने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो सकते हैं। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? तो वापस वापस आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, किधर गया, किधर गया? हाँ, तो तुम तुम्हारे एक्स को सिखाना चाहते थे क्या? सबक। तो सबक सिखाना चाहते हो और पेनल्टी जेल की बात कर रहे हो तो किसके पास जाओगे? मजिस्ट्रेट। लेकिन अगर सिर्फ डैमेजेस की बात कर रहे हो तो किसके पास जाओगे? जज। क्लियर है कंसेप्ट? अब वापस आओ यहां पे, डैमेजेस अगर तुम मांग रहे हो, कॉन्ट्रावेंशन ऑफ Law में आप क्या मांग रहे हो बोले एक बार? डैमेजेस। तो वो कौन सी केस हो जाएगी बोले एक बार? सिविल। और डैमेजेस जाते हैं एग्रीव्ड पार्टी को। कौन सी party? What do you mean by aggrieved party? जिसको सफर हुआ है, जिसको क्या हुआ है? सफर। पेनल्टी जाती है बेटा गवर्नमेंट को। पेनल्टी किसको जाती है? गवर्नमेंट। उसमें से गवर्नमेंट डैमेजेस एग्रीव्ड पार्टी को खुद निकाल के दे देगा, पर पेनल्टी किसको जाती है बोले एक बार? गवर्नमेंट। सो डैमेजेस जाते हैं, सब जन बोलो डैमेजेस जाते हैं अबे एग्रीड पार्टी। सो डैमेजेस जाते हैं, पेनल्टी जाती है और बंदा जाता है। समझ में आया पक्का? सो बंदा कहां चला जाएगा? ये होता है Law का पांचवा वाला पोर्शन, कॉन्ट्रावेंशन एंड पेनल्टी। एक एक चीज तोड़ तोड़ के पढ़ रहे हैं, ये सब आगे काम में आने वाले है, सब फाइनल लेवल तक हर चीज काम में आने वाली है। Last but not the least, अगर तुमको, अगर तुमको जो पेनल्टी जेल बताई वो पसंद नहीं आई तो तुम कर सकते हो बच्चों अपील। क्या कर सकते हो बोले एक बार? अपील। अपील मतलब जो अभी हमने किया, first class, second class, district court, high court, supreme court. Supreme court के ऊपर अपील होती है क्या? भगवान से नहीं मिलना है। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? जोर से बोलो सर नो। तो तुम क्या कर सकते हो? अपील, डिमांड जस्टिस। डिमांड क्या बोले एक बार जोर से? जस्टिस। आइडिया क्लियर है मैं क्या कह रहा हूं? एवरीबॉडी यस और नो? बहुत इंपॉर्टेंट एरिया। वापस मुंडी उंडी चटको, स्ट्रेट बैठो। Let's get back to okay. <clears throat> बड़े अच्छे से सुनना, ध्यान देके और कान भी देके, ठीक है? Everybody concentrate very properly. Do you have heard question of law and question of fact? सुना है? सबने सुना है question of law, question of fact? Why high court and supreme court जज आर कॉल्ड एज जस्टिस? इसके पीछे रीजन है। जस्टिस मतलब होता है न्याय, अल्टीमेट न्याय। नीचे वालों को जज है, नीचे वाला तुमको जज कर रहा है कि सही है या गलत है, ऊपर वाला जस्टिस दे रहा है कि यह सही है। क्यों ऐसा? There are two questions, there are two questions in the law. One is called as question of law. One is called as क्या एक बार? Question of क्या एक बार उसे? Law. And second is called as question of fact. Question of क्या एक बार उसे? Fact. बड़े सीवियर केसेस है, बड़े अच्छे से ध्यान देना। What is question of fact? पहले इसको समझते हैं। सो क्वेश्चन ऑफ फैक्ट थोड़ा सा टेक्निकल है, खुद को लगाए रखना, जगाए रखना, ठीक है, ध्यान देना। समझो सैंडी ने मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट किया कि वो मेरे को 5 केजी का गोल्ड बेचेगा। कितने केजी का गोल्ड बेचेगा? 5 केजी। कॉन्ट्रैक्ट था 24 कैरेट का गोल्ड देने का, इसके लिए मैंने सैंडी को 5 लाख रुपए दिए।
जब उसने मेरे को गोल्ड दिया, मैंने मेजर किया, निकला 18 कैरेट वाला गोल्ड। मेरा दिमाग खराब हो गया, मैंने सैंडी के ऊपर केस कर दिया। ए, नहीं चलेगा, गद्दार आदमी। तुम क्यों सुन रहे हो यह केस? क्योंकि सर तुम सुना रहे हो तो मैं ऐसे कुछ भी सुनाऊं तुम सुन लोगे, इससे तुम्हारा कोई वास्ता? ऐसा कुछ है क्या कि केस सुनने का वजह से तुमको सबको एक एक ग्राम गोल्ड मिलेगा? बोलो हाँ है ना। चलो इस केस का डिसीजन भी आया, इस केस का चलो डिसीजन आया, किसके ऊपर असर करेगा? मेरे ऊपर और सैंडी के ऊपर। बोलो हाँ है ना। क्या इसका डिसीजन तुम्हारे ऊपर असर करेगा? तो जब केस का डिसीजन सिर्फ पार्टीज टू कॉन्ट्रैक्ट पे असर करता है, that is called as question of fact. आ आ आ आ आ आ आ दो समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? जोर से बोलो ऐसा ना, मैं आ रहा हूं जादू, मैं आ रहा हूं। हाँ, अब आते हैं क्वेश्चन ऑफ Law पे। क्वेश्चन ऑफ Law, सच्ची सच्ची बोलू, सच्ची बोलू या झूठ बोलू? सच सुनना चाहते हो, झूठ सुनना चाहते हो? झूठ सुनना चाहते हो? जनरेशन ही बेकार है। बोलो सच बोलो, बोलना सर, बोलो सच बोलो सर। बेटा सच ही बोलना है आप। कंसेप्ट कैसे पढ़ा हुआ ना? ओके ध्यान देना। एक्चुअली देखा जाए तो क्वेश्चन ऑफ Law नाम की कोई चीज नहीं होती, ये क्वेश्चन ऑफ फैक्ट ही होता है। ना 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 ना, हम्म, जज मत कर लेना एक लाइन पे, बड़े जजमेंटल हो जा रहे हो, एक लाइन पे जज मत करना, आगे बाकी है। क्वेश्चन ऑफ Law भी क्वेश्चन ऑफ फैक्ट होता है, पर सवाल सिर्फ इतना है कि ये पार्टीज टू कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर असर कर रहा है या ये बाकी लोगों के ऊपर भी असर कर रहा है। तो ये बेटा बाकी लोगों पे भी, पीपल पीईओ ऑफ इंडिया के ऊपर भी असर करता है। सर कैसे? फॉर एग्जाम्पल जन्माष्टमी सुना है? जन्माष्टमी एवरीबॉडी यस नो? अच्छा सुना है जन्माष्टमी? थोड़ा सुनना चाहोगे डिटेल में? आ जाओ जरा। <clears throat> महाराष्ट्र में जन्माष्टमी का उत्सव होता है और अपन दही हंडी फोड़ते हैं। दही हंडी फोड़ते हैं ना, वो ऊपर मटका लटकाया होता है, जाके सिर मारना होता है, धड़ बोलो ऐसा ना। सो जन्माष्टमी मनाते हैं हम, दही हंडी फोड़ते हैं। ऐसे ही मुंबई में एक मित्र मंडल था जो पिरामिड के ऊपर पिरामिड बना रहा था। सबसे टॉप फ्लोर पे वो होता है जो सबसे हल्का और छोटा होता है। बोलो हाँ या ना? यस और नो? छोटा सा बच्चा था, आठवीं नौवीं के कक्षा में, धड़ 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 ऊपर चढ़ गया। दही अंडी फूटी नहीं फूटी बात की बात, बच्चा ऊपर से नीचे गिर के फूट गया।
सीवियर केस, गरीब फैमिली से बिलोंग करने वाला, स्लम एरिया में रहने वाला, परमानेंट डैमेज हो गया। और इस केस में परमानेंट डैमेज सिचुएशन में जब बच्चा ये देखता है, हाय कैसे हो, ठीक हो, तबीयत वगैरह सब, पानी वानी, चाय, वो पक्का, गुड, ये हरकत मत करना, ठीक है, मेरे तरफ देख के सो जाओ, ऐसे चलेगा, सिर ना नीचे जाने पाए, क्लियर है कंसेप्ट? नहीं तो दूसरे सेकंड मैं तुम्हारी साइड में खड़ा रहूंगा, ठीक है, फिर तुम कैमरा में आओगे, पूरे इंडिया में फेमस हो जाओगे, दीदी आप फेमस हो गए। सब बच्चा चला गया भैया ऊपर के फ्लोर पे, नीचे गिर गया, permanently disable, parents slum area से बिलोंग कर रहे हैं, बच्चे का ट्रीटमेंट करवाने के लिए पैसा नहीं है, पेरेंट्स ने मित्रमंडल के ऊपर केस ठोक दिया कि भाई हमारे बच्चे को परमानेंट डैमेज हुआ है, कंपेंसेशन चाहिए, मेडिकल कंपेंसेशन। मित्रमंडल ने डिक्लेयर किया कि बोले जन्माष्टमी त्योहार है और हर बच्चे का बर्थ राइट है कि वो किसी भी त्योहार में खुद के मर्जी से इन्वॉल्व हो, और अगर बच्चा खुद के मर्जी से इन्वॉल्व हुआ है तो उसको रिस्क पता है, और उसको रिस्क पता है तो कंपेंसेशन किस बात का? मित्रों, मेरे प्यारे देशवासियों, बच्चों को कंपेंसेशन मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए? अटक गए। ऐसे भी होता है देश में कि लोग अटक जाते हैं। आप सोचो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जज का प्रेशर क्या लेवल का होगा। तुम्हारे सामने मैं अकेला खड़ा हूं, तुमको मेरे को अकेले को जवाब देना है, उनको तो पूरे स्टेट को जवाब देना है। Level of pressure. High court के पास केस गया, बॉम्बे हाई कोर्ट, पूछा गया कि बच्चों को कंपेंसेशन मिलेगा नहीं मिलेगा। हाई कोर्ट ने डिक्लेयर किया बच्चा is a minor incapable of contracting, any minor do not have any right to involve in any kind of public celebration without his guardian's permission. Thus, the contract is considered to be void, pay a compensation to the family. चलो फैमिली को कंपेंसेशन मिलना चाहिए था, फाइन, बट ये क्या बोल दिया कि minor is not celebrating any occasion. मतलब जिनके लिए त्योहार होते हैं वही त्योहार नहीं मना सकते। त्योहार तो बच्चों के लिए होते हैं ना। तुम्हें लगता है तुम्हारे पेरेंट्स को कोई एक्साइटमेंट था त्योहार मनाने का? वो क्यों मनाते थे? क्योंकि तुम सीखो।
लक्ष्मी पूजन क्यों होता था? तुम सीखो। दशहरा दिवाली क्यों? तुम सीखो कि तुम कौन से कास्ट क्रीड रिलीजन से बिलोंग करते हो, इसके लिए त्योहार है। और तुमने उसी माइनर को डिस्क्वालीफाई कर दिया त्योहार मनाने से और बोला कि पेरेंट्स की परमिशन लेके आओ त्योहार मनाने के लिए। मतलब कल अगर बच्चे को होली खेलनी है, पिचकारी लेके आया, पप्पा थोड़ा सा, पप्पा हाँ, पप्पा पूछ, होगा नहीं होगा? ये तो होली, दिवाली, बचपन में दिवाली कैसे मनाई पता है तुम्हें? टिकली निकाली, फटाक, हाँ। बोलो हाँ है ना। वो गन लेके घूमते थे, टोटल सियाप्पा चलता था, सियाप्पा। बोलो समझने में समय लगेगा, चलता था नहीं चलता था? अब अगर तुम लौंगी फटाका फोड़ रहे हो, वो छोटा वाला, वो भी लड़ छोड़ के पूरा का पूरा, लड़ होती थी ना लड़, एंड में फटाके खत्म होते हम उसको छुड़वाते थे कि ये पुर जाए दिवाली की छुट्टी हो तक के, रहना चाहिए ना सफिशिएंट स्टॉक। उसमें से एक निकाला, हाँ अभी तुमको ये करना है। हाईकोर्ट क्या बोलता है? फटाका फोड़ने के पहले पप्पा से पूछो, पप्पा बोलो हाँ है ना? क्या ऐसा होना चाहिए? बोलो होना चाहिए? नहीं होना चाहिए ना, बिल्कुल नहीं होना चाहिए, पक्का। पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन पे बात आ गई क्योंकि सभी माइनर डिस्क्वालीफाई हो गए। सुप्रीम कोर्ट को फाइल किया गया भाई। अब सिर्फ बात जन्माष्टमी की नहीं थी, हर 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 उस त्योहार की थी जो देश में मनाया जाता है। मतलब भाई मुस्लिम भाई का बेटा खुद के मर्जी से नमाज नहीं पढ़ सकता, क्रिश्चियन भाई का बेटा चर्च में नहीं जा सकता, वो क्रिसमस सेलिब्रेट नहीं कर सकता, सांता आया हो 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 करके चल भाई यहां से, पप्पा कौन पूछेगा, पूछ के आया पप्पा को, नहीं हो सकता। बोलो हाँ है ना। तो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन किसके पास गया? Supreme court. सुप्रीम कोर्ट के सामने पिटिशन डाला, भैया क्या करे, माइनर डिस्क्वालीफाई हो गए। सुप्रीम कोर्ट ने सोचा समझा, बोले भगवान जो स्टेट का टेंशन था वो देश का टेंशन बन गया। सुप्रीम कोर्ट बोले considering the severity of case, it is justified to give a compensation to the family, but that does not decide right of every minor whether he want to get involved in a celebration or not.
It is the right of every minor child right starting from his birth and with a choice to follow the religion which he have selected. मतलब अगर हिंदू भाई का बेटा मुस्लिम रिलीजन मानना चाहिए या मुस्लिम भाई का बेटा हिंदू रिलीजन मानना चाहिए, वो भी चलेगा, लेकिन वो उसका राइट है और वो क्या करना चाहता है। But while involving in such a risky celebrations like Janmashtami, it is advised to Mitra Mandal to have a proper insurance about these people. So whenever they got damaged, a compensation should be paid to their families and relatives. To the point appropriate decision. पूरे देश के ऊपर छा गया एक ही झटके में। केस में सिर्फ दो लोग थे, मित्र मंडल और फैमिली। देश के ऊपर केस असर कर रहा है। समझ में आया पक्का? This question of law, fact से Law बन गया और ये कहीं लिखा नहीं था। एक और सीवियर केस में हाथ डालता हूं, मुझे नहीं पता इसको क्लास में बोलना चाहिए नहीं बोलना चाहिए, but awareness is very important. हमारी जिंदगी का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि बचपन से अपने को सेक्स एजुकेशन सिखाया नहीं गया, तो लोग पिसाट जैसे इधर उधर घूमते रहते हैं और अजीब गरीब हरकत करते हैं। Case is very severe, case is of rape. हिम्मत लगा के बोल रहा हूं, सुनना अच्छे से, नाम नहीं बोलूंगा क्योंकि रेप का केस, माइनर लड़की का रेप हुआ। Very unfortunate, devastating, totally hopeless situation. बंदे को बीच रास्ते में लेके स्वाहा कर देना चाहिए। उसमें भी घटिया हालत, वो लड़की हो गई प्रेग्नेंट। इंडिया में रूल है भाई, अगर तुम्हारे पेट में का बच्चा पंद्रह वीक से ज्यादा सर्वाइव कर गया तो एबॉर्शन नहीं करवा सकते। लड़की प्रेग्नेंट हुई और वो थी कोमा में। सत्रह वीक के बाद होश आया। To her shock and devastation, पेट में बच्चा, करना चाहती है एबॉर्शन, Law बोलता है नहीं। गलती तो नहीं थी उसकी, क्या करे, कहां जाए, कौन सा Law, कौन सा एथिक्स, कौन सा not at the cost of other, सब धरा का धरा। Public interest litigation, supreme court, sessions court, सत्र न्यायालय में स्ट्रेट अवे केस डाल दिया गया। फास्ट फॉरवर्ड में घुमाओ इसको। सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया, in any kind of such a devastating situation, a girl will have a choice to decide whether she wants to have a birth of a child or whether she wants to abort a child even after 15 weeks.
कोर्ट ने ये नहीं बोला अबॉर्ट कर दो, हाँ ये नहीं बोला अबॉर्ट कर दो, कोर्ट ने लैंग्वेज बड़ी सटीक यूज की है, girl will have a choice. हो सकता है और ये होता भी है, लड़कियों के पेट में अगर बच्चा रहा तो they have that kind of emotions and hormones in their body, they feel like they are mother. अगर उससे थोड़ा भी अटैचमेंट हुआ तो क्यों जान ले। And if she is not capable and daring कि नहीं मैं बच्चे को संभाल सकती हूं, व्हाई टू अबॉर्ट, उसका चॉइस है। And if she don't want she can. This is a decision given by Supreme Court, all over India फैल गया। ऐसा कभी ना हो, बिल्कुल ना हो, पर कभी किसी लड़की के ऊपर ऐसी समस्या आती है तो ये सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन यूज किया जा सकता है। फैक्ट था, Law बन गया। समझ में आ रहा है? इसीलिए सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जज को जज नहीं कहते, जस्टिस कहते हैं। आइडिया क्लियर है? और इसीलिए तुम्हारे सिलेबस में सिर्फ सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के केसेस आएंगे, क्योंकि तुम लोगों को कंसल्टेंसी देते हो। कंसल्टेंसी फैक्ट्स की नहीं दी जाती, कंसल्टेंसी Law की दी जाती है। समझ में आया सबको? आइडिया क्लियर है? और ये है तुम्हारे Law के सभी के सभी पार्ट्स। समझ में आया सबको? आइडिया क्लियर है मैं क्या कह रहा हूं? Everybody is clear about this? Pen उठाओ, रजिस्टर उठाओ, दो पेज जॉइंट चाहिए अपने को, दो जॉइंट पेजेस, दो जॉइंट पेजेस लगे हुए, लंबा चार्ट ड्रॉ करना है उसके ऊपर पूरा का पूरा, ठीक है? ओवरऑल लेंथ देख लो, ये सब मैटर दो पेजेस पे आना चाहिए। मैंने अगर वहां घर ड्रॉ किया है, आपने भी घर ही ड्रॉ करना है, इससे तुमको याद आएगा कि कंसेप्ट क्या था। क्लियर है? ग्राफिक मेमोरी, ठीक है? इसको मैं जूम करता हूं, टोटल ब्लॉक देख लो, एक दो तीन चार पांच छह और नीचे थोड़ा सा डाटा। क्लियर है? छह ब्लॉक्स है, एक पेज पे तीन, दूसरे पेज पे तीन लेने की कोशिश करना, या as per your convenience as you wish, ठीक है? गो फॉर इट फर्स्ट। इतना जूम काफी है, आदत है क्या?
अगर वर्डिंग समझ में ना आए तो साइड वाले को पूछना, मेरे को पूछ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, मैं बता दूंगा। मेरे हैंडराइटिंग बहुत माशाअल्लाह है, मैंने ये सुना है और मैं आपको भी बताना चाहूंगा, जिसके हैंडराइटिंग बुरी होती है वो जल्दी सीए बनता है। एग्जाम्पल, इसका मतलब ये नहीं अच्छी है तो बुरी करने पे लग जाओ।
हाँ, यहाँ तक हो गया है, जितना दिख रहा है सब लिखो, ठीक है। बाद में अगर कुछ मिस आउट हो गया तो मैं वहाँ ड्रैग करूँगा, डोंट वरी। रेड हो गया है ना, रेड वाला एरिया हो गया है सबका, रेड इज फिनिश्ड एवरीबॉडी। ब्लू वाला अगर नीचे का रह गया रहने दो, पहले जितना दिख रहा है सब लिख लो, फिर मैं ड्रैग करूँगा। ब्लू हो गया है, ब्लू वाला एरिया फिनिश्ड। हम्म, हाँ नहीं, ब्लू वाला रहने दो, नीचे का अपन ड्रैग करेंगे, पहले ग्रीन और रेड कंप्लीट कर लो, फिर नीचे आएँगे, डोंट वरी।
ब्लैक और ग्रीन कंप्लीट हुआ है? ब्लैक और ग्रीन कंटेंट लेफ्ट साइड वाला ड्रैग करूं? यस नो? मतलब पूरा क्लास खत्म होने तक लिखने का इरादा है ना? आज तो पढ़ाने ही नहीं देंगे, बस इतना ही सर।
Demand justice. Okay, appeal हो गया है सबका? Done everybody? Done. Appeal is complete हो गया है, नीचे ट्रैक करो। Okay, now right hand side नीचे में जो भी लिखा है उसको आप कॉपी कॉपी कर लो, घर ड्रॉ करना अच्छे से। पुरानी यादें ताजा हो गई सर। कब्जा लिखना यहाँ पे, नहीं तो पता ही नहीं चलेगा एक्स घर में क्यों आया। अच्छा सोचो, कब्जा।
कब्जा, कब्जा को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? कैप्चर। क्या मुर्गी है क्या वो? कब्जा को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? एनक्यूम्बरेंस, कुकुम्बरेंस। घर ड्रॉ करना हो गया, एक्स के साथ जो करना था हो गया, बोलो हाँ है ना? आगे बढ़े, झालं का? ओके, अब मैं धीरे धीरे लेफ्ट साइड जा रहा हूं, सो एक एक चीज कंप्लीट करना। ये हो गया है पक्का? ये ब्लू कलर वाला रह गया होगा ना, इसको कंप्लीट कर लो। सेंस का स्पेलिंग क्या है? S E N C, S E N A C ना? यस। हम्म, चलो डन एवरीबॉडी, बोलो हाँ है ना? एवरीबॉडी बोलो ऐसा ना? Okay, question of law, question of fact के ऊपर जाएंगे। ये हो गया? नहीं हुआ? साइड में किसी ने लिखा होगा उसका देख के लिखो बेटा। लिखा है उसने भी नहीं लिखा क्या? आह, सर बैग पैक करने का ख्याल दिल में आ रहा है, हाँ ना? हम्म, ओके, नीचे ड्रैग करो question of law question of fact पे। कोई उनको बुक दो, दो लोगों को। ओके, कम टू दिस, ये वाला एरिया भी उधर ही लिखना। डन एवरीबॉडी? बोलो हाँ है ना? ओके, लास्ट में topic, okay, question of fact और क्वेश्चन ऑफ Law के ऊपर और आगे डिस्कशन आएगा। इसके ऊपर जो नोट्स है अच्छे वाले वो मैं आपके लिखवा दूंगा, बिकॉज हमारे कंटेंट में एक अपील्स है, वहां पे मैं इसको लिखवाऊंगा, question of law question of fact कैसे लिखना है, ठीक है। वहां एक दो और केसेस देखेंगे तो और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। फिलहाल तो आइडिया आ चुका है, ठीक है। ओके, हाँ, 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 ना मुन्ना ना, खत्म हो रहा है, दो मिनट, चीजों को कंप्लीट करना सीखो। इतना पूरा का पूरा पढ़ लिया सर, जिसने बुक बैग में रखी उसका एक्स उसके वाई के साथ भाग जाएगा।
याद रखना, ठीक है। सो पूरा ध्यान बोर्ड पे, पूरा का पूरा Law पढ़ लिया सर, पर कुछ तकलीफ फिर भी है। अगर पूरा Law पढ़ने के बाद भी प्रॉब्लम है तो आप जाते हो डिपार्टमेंट के पास। किसके पास? डिपार्टमेंट। डिपार्टमेंट मतलब अपने कंपनीज एक्ट में डिपार्टमेंट कौन है? Ministry of corporate affairs, Nirmala दीदी। कौन बोलो? डिपार्टमेंट तीन तरीके की चीजें नोटिफाई करता है। पहला नोटिफिकेशंस, दूसरा सर्कुलर्स और तीसरा रूल्स। रूल्स मतलब बच्चों प्रोसेस, जिस प्रोसेस से Law इंप्लीमेंट किया जाएगा। फॉर एग्जांपल, डायरेक्टर ने डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर लेना चाहिए, कैसे लेना चाहिए? रूल्स में लिखा है। कौन सा फॉर्म कहां फाइल करना, कितना पैसा, रूल्स में लिखा है। क्लियर है? देखेंगे, हमको रूल्स भी अप्लीकेबल है। What is circular? Clarification सुना है इसके पहले? क्या होता है? विजय सर ने बोला, अच्छा वही तो बोलूं मैं। So circular clarification about what? Doubts, doubt about, doubts in act. वो पेट दुखाने वाला एग्जांपल दिया क्या विजय सर ने? पेट दुखने वाला दिया नहीं दिया? सैंडी का समझो पेट दुख रहा था, दिया है ना? ना बहुत पेट दुख रहा है, कुछ ज्यादा ही दुख रहा है, मुबारक हो, मतलब अरे। तो ऐसे सिचुएशन में अगर एक्ट में कोई वर्ड है, जैसे मैंने बोला था प्लांट, प्लांट के दो मीनिंग है। अगर मैं वर्ड लूं बुक्स, बुक्स के तो कितने मीनिंग है? Accounts and books, books and magazine, वो वाले बुक्स मतलब सीए वाले, तो बुक्स के तो कई सारे मीनिंग है। तो बुक्स का मीनिंग इस एक्ट में क्या ले अगर नहीं पता? सर्कुलर। किसी चीज को क्लैरिफाई करना है तो क्या यूज किया जाता है? सर्कुलर। नोटिफिकेशन भी तुमने जरूर सुना होगा, हाँ, चेंज इन Law. Law में क्या बोले एक बार? चेंज। पर एक बात याद रखना, इसके ऊपर कल गहरा डिस्कशन होगा कि नोटिफिकेशन कितने टाइप्स के आते हैं। We will see that. Types बताए हैं सर ने? नहीं, तो वो यहां देखेंगे कि अपन Law पढ़ रहे हैं। चलो डिपार्टमेंट से भी तुम्हारा सेटिस्फैक्शन नहीं हुआ, ना Law से हुआ ना डिपार्टमेंट से, तो फिर सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के डिसीजन कि ये जो बोलेंगे जस्टिस। चलो ये भी साइलेंट है, कस्टम, ये भी बताया होगा कस्टम।
क्यों? इट इज कस्टम। बोलो हाँ है ना? कल जाके मैंने नया वर्ड बनाया, आ आ, बोलो हाँ है ना? कल नया वर्ड बनाया आ, मैंने तुमको बोला इसको फेमस कर देना, तुम चले गए सबको आ आ, मम्मी बोले खाना खाएगा आ, कल ये पेपर में छप गया, परसों ऑक्सफोर्ड वालों ने उठा लिया, बोले नया लेटर आया है आ, कस्टम बन जाएगा, किसी Law में लिखने की जरूरत नहीं है। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना? तो कस्टम पे बाकी जाके बात होती है खत्म। इस पूरे सिचुएशन को हम कहते हैं सिर्फ Law. हम सिर्फ क्या कहते हैं? Law. अभी तक लोल नहीं बताया मैंने आपको, लोल का डिस्कशन हमारा कल आएगा। लोल मीन्स हा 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 नहीं, Law of land, Law of land, इसका डिस्कशन हम कल देखेंगे। क्लियर है? ए, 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 भुर्र, इसको कौन लिखेगा जिंदगी के अंदर? लिख लिया क्या? चीटिंग पूरी यहीं कर ली नहीं? देखो फटाफट लोग ये बैग मतलब रेडी है वो बैग कहां, अभी तो स्पीड डबल हो जाएगी। चलो डन हो गया बच्चों सबका। चलो सो आज के लिए यहां काफी करते हैं, कल ढाई बजे अपना टाइम। तू नंगा ही तो आया पूरा। अबे बोलो थैंक यू, बोलो जोर से बोलो।